नमस्कार ट्रेनीज, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं इंस्ट्रक्टर कम्युनिटी चैनल पे। तो ट्रेनीज, आज हम जो अपनी सीरीज़ है भारत स्किल सीरीज़, उसको आगे बढ़ाते हुए semester four fitter second year का module five erection and testing का जो भारत स्किल है उसको हल करेंगे। अभी की जो वीडियो है इसमें क्वेश्चन नंबर 225 से लेके 250 तक, ठीक, आपको इस चैप्टर को देखने को मिलेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपनी सीरीज कॉन्सेप्ट्स के साथ। तो पहले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of hydraulic floor cranes. Hydraulic cranes का उद्देश्य क्या है? देखिए चैप्टर का नाम है आपका ERECTION AND TESTING। ये जो चैप्टर है, जब आप कंपनी में जाएंगे काम करने, आप फिटर ट्रेड्स हैं, मैकेनिकल ट्रेड्स हैं, तो आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ERECTION और टेस्टिंग, ठीक। ERECTION जैसे जैसे कोई नई मशीन आती है, मैंने जैसे आपको जो हमारी इंजीनियरिंग ड्राइंग की मैंने वीडियोस बनाई हैं उसमें एक चैप्टर आया था फाउंडेशन बोल्ट्स, तो वहाँ पे हमने देखा था कि कैसे हम मशीन को ज़मीन के साथ जोड़ते हैं, ठीक है। मशीन बहुत भारी भरकम होती है, उनमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होती है, खासकर जो अपनी मैकेनिकल की मशीन्स हैं, जैसे शेपर मशीन हो गई, ठीक है, और भी जो मशीन्स होती हैं उनमें बहुत हैवी वर्क होता है, ठीक। तो अगर उनमें जो वाइब्रेशन उत्पन्न हो रहा है, अगर उनको हम सही से ज़मीन में क्लैम्प करके नहीं रखेंगे, सही से नहीं लगाएंगे, तो मूव कर सकती हैं इधर उधर, और जो उनको फंक्शन करना है वो भी उतनी एक्यूरेसी के साथ वो नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो ERECTION TESTING में आप यही सीखते हैं कि कैसे आपको मशीन्स को इंस्टॉल करना है, फाउंडेशंस के बारे में आप पढ़ते हैं, और उसके साथ ही कंपनी में क्या होता है, a lot of material is moving. जब आप कंपनी में जाएंगे तो आप देखेंगे that a lot of material is always moving there. आपको हमेशा वहाँ पे मटेरियल मूव करना होता है एक प्लेस से दूसरे स्थान तक। पहले आपका रॉ मटेरियल लाया गया, आपने उसको मशीन में प्रोसेस किया, फिर उसको वहाँ से उठा के दोबारा ले जाना है। और वो जो मटेरियल होता है ना, ये नहीं कि बहुत हल्का होता है, वो बहुत भारी भी होता है। जैसे जो मोल्ड्स आप लोगों ने देखे होंगे, मोल्ड जो सांचे होते हैं, ठीक, वही काफ़ी भारी होते हैं, तो उनको क्रेन से उठाया जाता है। और भी कई सारे वहाँ पे लिफ्टिंग इक्विपमेंट्स होते हैं। तो जब आप लोग अब कुछ समय बाद आप आईटीआई पास करके जब आप कंपनी में जाएंगे तब आप उसको देखेंगे। तो चलिए, हमारा उद्देश्य है कि हम इस चैप्टर को अच्छे से समझें, इसे कॉन्सेप्ट भी समझें। तो इस चैप्टर को हम शुरू कर रहे हैं। तो पहले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of hydraulic floor cranes. Hydraulic floor cranes का उद्देश्य क्या है, ठीक है। हाइड्रोलिक फ्लोर क्रेन्स मैं आपको दिखा देता हूँ कैसी होती हैं, ठीक है। ये देखिए, इस तरह का आपने I hope देखा होगा, ठीक है। इस तरह की क्रेन्स आपने देखी होंगी, इनको हम हाइड्रोलिक फ्लोर क्रेन्स कहते क्रेन्स कहते हैं, ठीक है। ये जो कंपनी में होती है बहुत कॉमनली आपको दिख जाएगी। तो आपसे पूछा है कि इसका उद्देश्य क्या है, तो सीधे याद करिए, used on lever to lift और lead heavy loads, भारी भार उठाने या संचालन करने के लिए। ये जो हमारी मशीन है, देखिए पहला ऑप्शन क्या है, ये कहता है भार, सिर्फ भार उठाने के लिए। दूसरे में कहता है भार को स्थानांतरित करने के लिए। तीसरे में कहता है भारी भार उठाना भी है और संचालित भी हम इससे कर सकते हैं। और ऑप्शन डी है screw geared, sorry to raise and lower the load, इस जो लोड होता है उसको ऊपर या नीचे करने के लिए। तो जो हमारी हाइड्रोलिक क्रेन्स होती हैं, जिसका मैंने अभी आपको फिगर दिखाया, अब आप खुद इसका फिगर देख के समझ जाइए कि हम इससे क्या क्या कर सकते हैं। एक तो हम इससे जो हमारा मटेरियल है उसको ऊपर नीचे उठा सकते हैं, और दूसरा मटेरियल को उठा के हम इसको चला भी सकते हैं। इसमें टायर लगे हैं देखिए यहाँ पे, ठीक। तो खुद ब खुद इसका आंसर क्या हो गया, इसका आंसर हो गया सी, 225 का C, use on lever to lift and और लीड हैवी लोड्स। ठीक है, अगले क्वेश्चन में कहता है what is a system of two or more pulleys with a rope threaded between them. जो अन, उनके बीच रोप, देखिए मैं हमेशा जो हिंदी मीडियम के बच्चे उनको रिकमेंड करता हूँ कि एक बार आप इंग्लिश को जरूर देख के चलें, ठीक है, एक नज़र थोड़ा बहुत इंग्लिश में ही मार के चाहिए। अब देखिए कन्वर्जन उन्होंने किस तरह से किया है क्वेश्चन का और मतलब उसका क्या निकल के आ रहा है, ठीक है। जो उनके बीच रोप से रोपे गए दो या अधिक पुल्लिंग का जो एक कुछ मतलब समझ में आ रहा है आपको, तो इसलिए एक बात आप थोड़ा सा इंग्लिश में, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही आपको ये नहीं सोचना है कि हम इंग्लिश बिल्कुल ही देखेंगे नहीं, ठीक है। जो ओरिजिनल पेपर है वो ऐसे वो इंग्लिश में ही रहता है, फिर उसको हिंदी में जनरली कन्वर्ट किया जाता है। तो कई बार उसमें क्या है, कई सारी मिस्टेक हो जाती है। देखिए ऐसे इसमें इंग्लिश में पूरा सही क्वेश्चन है, which is a system of two or more pulleys with a rope threaded between them, और हिंदी में उसका क्या अर्थ बना दिया गया आपके सामने, ठीक है। तो क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि उस सिस्टम ऑफ पुलीज को हम क्या कहते हैं जिसमें रोप बीच में थ्रेडेड होती है, तो उसको हम बोलते हैं पुली ब्लॉक। तो पुली ब्लॉक का मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए पुली ब्लॉक है, इस तरह से क्या होता है, दो पुलीज आपस में इंटरकनेक्ट करके हम इसमें रोप्स वगैरह बांध के इसमें अच्छा मैकेनिकल एडवांटेज हम लेते हैं, ठीक है। लीवर सिंपल मशीन में आपने पढ़ा होगा, तो काफ़ी आसानी से हम काफ़ी हैवी लोड इसमें उठाते हैं, तो उसको बोलते हैं पुली ब्लॉक। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है what is the name of crane, आपको क्रेन का नाम बताना है, तो यह है पिलर जिप क्रेन, ठीक है। पिलर जिप, जिप क्रेन कहाँ से हुई, देखिए पिलर का मतलब क्या होता है, खंबा, ठीक। तो ये खंबा आपको दिख रहा होगा इसमें, ये खंबा है, इसलिए इसको हम क्या बोल देते हैं, पिलर जिप क्रेन। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the name of foundation bolt. आपको इसमें एक फाउंडेशन बोल्ट दिखाया, आपको पहचानना है। फाउंडेशन बोल्ट वाला चैप्टर जो था हमारा इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी था, मगर उसमें काफ़ी लिमिटेड जो हमारे बोल्ट्स हैं वो दिए हैं, ठीक है। मगर आप इसमें देखेंगे आपको जो थ्योरी है हमारी फाउंडेशन बोल्ट्स में, जो थ्योरी में दिया उसमें कई सारे एक्स्ट्रा हैं, तो आपको कुछ कुछ याद करने पड़ेंगे एक्स्ट्रा। जैसे कि ये जो फिगर है हमारा, ये है आपका option D, conical washer foundation bolt, इसको आप अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। फिगर अच्छे से दोबारा से दिखा रहा हूँ, ये है conical washer foundation bolt. Foundation bolt आपको पता ही होंगे I hope कि जैसे हमारा मशीन का कोई पार्ट है, इसके ऊपर हमने फाउंडेशन डाल के इसको ज़मीन से अटैच किया हुआ है, ठीक है। इसको बोलते हैं कोनिकल वॉशर फाउंडेशन बोल्ट का डायग्राम है।
अगले क्वेश्चन में कहता है which wire ropes strands are twisted in the same direction. किस प्रकार के रस्सी के तार एक ही दिशा में मुड़े हुए होते हैं? रस्सियाँ आपने बहुत देखी होंगी, ठीक है, आम जो आम बोलचाल है उसमें हम सीधे रस्सी कह देते हैं, मगर जब आप टेक्निकल लाइन में आते हैं तब रस्सियों के भी आपको टाइप पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। वो टाइप्स क्या हैं वो आपको दिखाता हूँ। देखिए रस्सी किस किस तरह की होती हैं। ये देखिए, रस्सी को जनरली हम दो तरह से विभाजित करते हैं। एक होती है हमारी long ray rope, long lay rope जैसे ये, और एक होती है रेगुलर ले रोप, ठीक। जो हमारी लॉन्ग ले रे रोप होती है उसमें क्या होता है, जैसे इसमें देखिए इनको क्या बोलते हैं ना, इनको लेज बोलते हैं। जैसे आपने रस्सी देखी होगी, वो एक सॉलिड नहीं होती है, वो कई सारी रस्सी का बेसिकली कॉम्बिनेशन होता है। जब आप रस्सी को गौर से देखेंगे, जैसे अब भले आप पतली से सुतली भी देख लीजिए या फिर जो बड़ी रस्सी होती है उनको आप देखेंगे कॉम्बिनेशन होते हैं, बहुत छोटी छोटी रस्सियाँ उसमें मिलके बड़ी रस्सी बनाते हैं। तो अब जो छोटी छोटी रस्सियों को अगर हमको मोड़ना है तो उनको हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तरीका है, तरीका नंबर वन ये है जो फिगर वन में आपको दिखाया है कि इसके जो हैं आप देखें जो इसको रस्सी लपेटी गई है एक ही लाइन में लप, लपेटी गई है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे लिखा भी है when the wires and strands are twisted in the same direction, जो वायर्स हैं इनको सेम डायरेक्शन में ट्विस्ट किया गया है इस तरह से, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं लॉन्ग ले रोप्स। कई बार क्या होता है, आप जैसे फिगर देखेंगे, ठीक है, उसमें क्या होता है, एक पार्ट इस तरह से आ रहा होता है रस्सी का और दूसरा पार्ट इस तरह से आ रहा होता है, तो उसको हम बोलते हैं रेगुलर ले रोप। जो हमारी लॉन्ग सॉरी जो लैंग ले रोप होगी उसमें क्या होगा, एक ही डायरेक्शन में हमारा होता है रस्सी, जैसे ये वाला फिगर आपको ऊपर वाला दिख रहा है, और, और, और जो दूसरी टाइप की रस्सी होती है उसमें अपोजिट डायरेक्शन में होता है। अगर कोई एक इस तरह से चल रहा है तो दूसरा इस तरह से चल रहा है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं रेगुलर ले रोप, ठीक है। ये फिगर है देखिए रेगुलर ले रोप का, इसमें क्या है, एक रोप इस तरह से बांधी गई है और एक, एक जो रोप है इस तरह से है, ठीक, तो इसका आप ध्यान में रखेंगे, ठीक। तो हमसे अभी इस क्वेश्चन में पूछा है which wire rope strands are twisted in the same direction, किस प्रकार की रस्सी के तार एक ही दिशा में मुड़े होते हैं, तो वो क्या होता है, हमारी लैंग रे रोप होती है, ठीक है, लैंग रे रोप। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of triangular frame base resting on ground in the frame of derrick lifting equipment, ठीक है, त्रिकोणीय फ्रेम आधार डेरिक उठाने उप-, उपकरणों की सीमा में जमीन पर आराम का उद्देश्य क्या है। देखिए सबसे पहले हम आपको जो डेरिक हमारा लिफ्टिंग इक्विपमेंट है उसकी फ़ोटो दिखाता हूँ, ठीक है। ये हमारा ट्रायंगुलर टाइप जो डायरेक्ट इक्विपमेंट है वो है। देखिए जो इसका मेन सपोर्ट है आप देखेंगे ये ट्रायंगुलर शेप का है, ये ट्रायंगल बन रहा है ना यहाँ पे, तो आपसे यही पूछा है कि ये किस लिए दिया जाता है हमको, जो हमारा डायरेक्ट लिफ्टिंग इक्विपमेंट है उसमें।
ठीक है, तो इसका ऑप्शन है कंपन को रोकने के लिए, लोड को फिसलने से बचाने के लिए, लोड के असंतुलन को रोकने के लिए, या फिर बेस के लोड को नीचे आने से रोकना। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D, prevent base from moving under load. Base को लोड के नीचे आने से रोकने के लिए हम इसको ट्रायंगुलर शेप का बनाते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है why foundation bolts are essential to machines. मशीनों के लिए फाउंडेशन बोल्ट आवश्यक क्यों हैं? तो ऑप्शन ए है कंपन निरीक्षण करने के लिए, ऑप्शन बी मशीनों को मजबूती से पकड़ने के लिए, ऑप्शन सी उत्पादन में सुधार के लिए, ऑप्शन डी है मशीन को शिफ्टिंग से बचाने के लिए। तो आपको बताना है मशीनों में फाउंडेशन बोल्ट्स क्यों लगाते हैं? तो सबसे सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, मशीन को मजबूती से पकड़ने के लिए। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the material for sling hooks. Sling hooks आपने देखे होंगे ना, इस तरह के जो हुक्स होते हैं, ये, ये क्रेन्स वगैरह में भी लगे रहते हैं, इस तरह के हुक्स होते हैं। तो आपको बताना है इनका मटेरियल क्या होता है। तो सीधे याद कर लीजिए, इसका मटेरियल होता है हाई टेंसाइल स्टील, उच्च तनाव इस्पात। उच्च तनाव इस्पात क्यों? क्योंकि ये टेंसाइल लोड के अकॉर्डिंग काम करते हैं। टेंसाइल लोड क्या होता है? जब हम किसी मटेरियल को खींचते हैं तो उसमें टेंसाइल लोड लगता है। अब जैसे ये ऊपर बंधा हुआ है कहीं, यहाँ पे हमने लोड लगा दिया तो उसमें टेंसाइल लोड लग रहा है, इसलिए याद रखिए इसमें हम हाई टेंसाइल स्टील का इस्पात यूज़ करते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the name of crane. आपको क्रेन का नाम पहचानना है, ठीक है। ये सारी क्रेन जब आप कंपनी में जाएंगे तब आपको दिखेंगी। तो इसका आंसर है गैंट्री क्रेन, 233 का A, gantry crane is the right answer. इसका फिगर याद रखिए। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of dynamo eye bolt. जो आई बोल्ट है, जो हमने इंजीनियरिंग ड्राइंग का नट्स एंड बोल्ट चैप्टर पढ़ा था तब भी मैंने आपको बताया था कि एक इस तरह से क्या होता है, हम बोल्ट लगाते हैं, ठीक है, इस तरह का एक बोल्ट होता है, इसको हम बोलते हैं लिफ्टिंग आई बोल्ट, ठीक, इस तरह का भी होता है, ये लिफ्टिंग आई बोल्ट होता है। हम क्या करते हैं, इसको उठाने का काम करते हैं। ऐसे ये हमारा कोई मशीन के ऊपर लगा हुआ है तो यहाँ पे हम रोप वगैरह डाल के इसको उठाते हैं, ठीक। अब जैसे मान लीजिए कोई मशीन है, कोई पार्ट है, उसमें इस तरह से लिफ्टिंग आई बोल्ट लगा और उसको हम उठा रहे हैं, तो आप किस डायरेक्शन में इसको उठाएंगे? तो जाहिर सी बात है आप इसको सीधे ऊपर के डायरेक्शन में उठाएंगे। ऊपर को हम क्या बोलते हैं, ऊर्ध्वाधर डायरेक्शन। तो ये वर्टिकल लोड्स उठाने के हमारे काम आता है। अगले क्वेश्चन में कहता है which crane consists of bridge constructed girder supporting a travel hoist. Crane में ब्रिज निर्माण गर्डर्स होते हैं जो एक ट्रैवलर, ट्रैवलिंग हाइस्ट को समर्थन करते हैं। कौन सा है इसका? ठीक है, तो ये हमारा ओवरहेड ट्रैवलिंग क्रेन, क्रेन। ये जो क्रेन है कंपनी में आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, ओवरहेड ट्रैवलिंग क्रेन। इसका मैं आपको फिगर दिखाता हूँ।
ठीक है, ये देखिए, ये हमारी ओवरहेड क्रेन है। ये क्या होता है, पूरे जो कंपनी होती है, यहाँ पे वर्कशॉप वगैरह होती है, वहाँ पे इस तरह से इसकी रेल्स बनी होती है यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए प्लेटफॉर्म बना है इसका, रेल्स बना है इस तरह से। तो ये मशीन क्या होती है, पूरी की पूरी वर्कशॉप में इस तरह से मूव करती है। ये जो उसका टॉप पोर्शन होता है कंपनी, ये फैक्ट्री का, वहाँ पे इस तरह से रेल्स बनी होती हैं, ठीक है, पूरी फैक्ट्री में, जहाँ पे क्या होता है पूरा मूव कर सकता है ओवरहेड क्रेन। ये ऐसे करके ये वाला पूरा पार्ट मूव करता है और इसमें एक पार्ट मूव करता है, और यहाँ पे हम कोई भी जो लोड हमको उठाना होता है उठाते हैं। इसमें क्या होता है, एक जनरली रिमोट कनेक्टेड रहता है इससे, ठीक है, जिस रिमोट की सहायता से हम इसको आगे पीछे मूव करते हैं। तो जब आप कंपनी में जाएंगे तब इसको देखेंगे, ठीक। ये हमारी देखिए इस तरह से गैंट्री क्रेन है जो मैंने आपको दिखाई थी, ठीक है। ये हमारी ट्रक माउंटेड मोबाइल क्रेन है, ठीक है, जिस क्रेन को हम ट्रक में लगा देंगे उसको ट्रक माउंटेड कहते हैं। और मोबाइल का मतलब क्या होता है, वो चीज़ जिसको हम मूव करा सकते हैं उसको बोलते हैं मोबाइल। अगले क्वेश्चन बहुत सिंपल है, इसमें कहता है what is the purpose of using lubricant. Lubricant हम लोग क्यों इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो सीधा सा इसका ऑप्शन है ऑप्शन बी, घर्षण कम करने के लिए हम जो ल्यूब्रिकेंट है उसका इस्तेमाल करते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है how jib crane is use to move the load. जो हमारी जिप क्रेन होती है ये मूव को कैसे मूव कराती है, तो जो जिप क्रेन होती है हमारे मूव को हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव कराने के काम आती है। हॉरिजॉन्टल मतलब इस तरह से हमारे लोड को मूव करती है इस डायरेक्शन में। अगले क्वेश्चन में कहता है which type of rope is use for heavy duty hoisting. Heavy duty hoisting के लिए किस प्रकार की रस्सी का उपयोग किया जाता है। अगर मान लीजिए आपको बहुत भारी से भारी भरकम चीज़ें आपको उठानी है तो आप किस तरह की जो रोप है उसका यूज़ करेंगे, तो जाहिर सी बात है आप क्या यूज़ करेंगे, वायर रोप्स यूज़ करेंगे, ठीक है। वायर रोप्स आपने देखे होंगे जो मेटल की बनी होती हैं रोप्स। तो अगर हमको ज़्यादा भारी सामान उठाना होता है तो हम वायर रोप्स का यूज़ करते हैं। जैसे जो बड़ी बड़ी क्रेन्स होती हैं उसमें आप देखेंगे वायर रोप्स लगी रहती हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है which tool is used in inspection during the acceptance test of new machine. नई मशीनों को स्वीकृत परीक्षण के दौरान में निरीक्षण में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो इसमें हम यूज़ करते हैं टेस्ट मैंड्रल्स, ठीक है। मैंड्रल्स आपने देखे होंगे लेथ मशीन में भी होते हैं। तो अगर हमको जब नई मशीन को इंडक्ट करना होता है तो उसकी सबसे पहले टेस्टिंग होती है। तो टेस्टिंग किससे करते हैं, टेस्टिंग मैंड्रल्स होते हैं, उनसे किया जाता है। अगले क्वेश्चन में कहता है विच वायर, देखिए वही क्वेश्चन आ गया दोबारा से, which wire rope strands are twisted in the opposite direction. विपरीत दिशा में किस रस्सी के तार मुड़े हुए होते हैं, तो ये होता है रेगुलर ले रोप। अभी मैंने आपको दिखाया था इसका डायग्राम, ठीक है, regular lay rope is the right answer. अगले क्वेश्चन में कहता है what is the operation perform before geometrical test on machine.
मशीन पर ज्यामितीय परीक्षणों से पहले किए जाने ऑपरेशन क्या है? तो ये होता है हमारा लेवलिंग। पहले हम क्या करते हैं, मशीन को लेवल में रखते हैं। एक जब तक मशीन एक समान लेवल में नहीं होगी, जैसे घर में भी आप देखेंगे कि जो मिस्त्री लोग होते हैं फर्श का लेवल वगैरह निकालते हैं, ठीक है, वैसी कंपनी में जब हमको कोई मशीन इंस्टॉल करनी होती है उसका हम लेवल निकालते हैं इस तरह से। तो जब उसका लेवल निकलता है उसके बाद जो भी टेस्ट है उस मशीन में, ज्योमेट्रिकल टेस्ट, वो किए जाते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है what is use for checking the horizontal and vertical levels of a machine. किसी मशीन के क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर स्तरों की जांच के लिए क्या उपयोग किया जाता है? ठीक है, तो इसका आंसर है block spirit level. Spirit level भी कई तरह के होंगे। स्प्रिट लेवल आपने देखे होंगे जनरली, अपने आईटीआई में देखा होगा या घर में भी कई बार यूज़ करते हैं जो टीवी वगैरह फिट करने वाले आते हैं। इस तरह का एक इक्विपमेंट होता है जिसमें अल्कोहल भरा होता है, यहाँ पे एक छोटा सा बुलबुला होता है, ठीक है, बुलबुला इधर उधर ट्रैवल कर सकता है। तो इस बुलबुले की मदद से हम पहचानते हैं कि लेवल क्या है उसका, ठीक है। तो जो हमारा ब्लॉक स्प्लिट लेवल होता है इसमें क्या होता है, दोनों तरफ को चेकिंग के लिए होता है। ये हॉरिजॉन्टल भी चेक कर सकता है और आपका वर्टिकल भी चेक कर सकता है, इसमें दोनों ऑप्शन होते हैं, ठीक है, ब्लॉक स्प्लिट लेवल में। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the name of crane. आपको क्रेन का नाम पहचानना है। तो ये कितना सिंपल है, आपको सीधे सीधे दिख रही है क्रेन है, क्रेन किसके ऊपर माउंटेड है, ट्रक के ऊपर माउंटेड है, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, ट्रक माउंटेड क्रेन। ट्रक के ऊपर भाई क्रेन है तो उसको ट्रक माउंटेड क्रेन तो कहेंगे। तो option D is the right answer. अगले क्वेश्चन में कहता है what material is use as a grouting for steam turbines. Steam turbine के लिए ग्राउटिंग के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? ग्राउटिंग क्या होती है, जैसा आपने जमीन में गड्ढा खोदा, आपको इसके ऊपर मशीन लगानी है, ठीक है। अब आपने क्या करा, यहाँ पे फाउंडेशन बोल्ट डाल दिया इस तरह से, जैसे मान लीजिए ये हो गया हमारा फाउंडेशन बोल्ट कोई, ठीक, इसके ऊपर हमारी मशीन लगेगी। अब यहाँ पे आप कुछ मटेरियल भरेंगे ना, तो जो मटेरियल आप यहाँ पे भरेंगे उसको हम बोलते हैं ग्राउटिंग। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, लेड भरते हैं, ठीक है, लेड भी होता है, सल्फर भी होता है, मगर हमको स्टीम टरबाइन की अगर करनी है, क्योंकि स्टीम टरबाइन में पता है आपको वाइब्रेशन बहुत होता है, ठीक है, बहुत बड़ी बड़ी टरबाइंस होती हैं, एक कमरे के बराबर और बहुत बड़ी बड़ी टरबाइंस होती हैं, तो उनको बांधने के लिए अच्छे से हम यहाँ पे लेड की ग्राउटिंग करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाहर से यहाँ पे कंक्रीट डालते हैं। कंक्रीट क्या हो गया, जिसको आम भाषा में आप लोग मसाला बोलते हैं, सीमेंट, रोड़ी, रेते का जो मिक्सचर होता है, उसके बाद यहाँ पे वो पड़ता है, ठीक है। तो इसके लिए हम लेड का इस्तेमाल करते हैं टरबाइंस की ग्राउटिंग के लिए। अगले क्वेश्चन में आपको एक फाउंडेशन बोल्ट दे दिया है फिर से, और आपको इसको फिगर पहचानना है। तो फिगर बहुत ध्यान से ध्यान में रखिए, ये हमारा रोल बोल्ट, ठीक है, R A W L, Rawl bolt है ये, इसका फिगर याद रखेंगे आप। अगले क्वेश्चन में कहता है what is the purpose of crow bar. Crow bar का उद्देश्य क्या है? देखिए क्रो बार मैंने आपको ठीक है, पिछली वीडियो में भी आया था क्रोबार, तब भी हमने दिखाया था। ये देखिए क्रोबार क्या होता है, बेसिकली इस तरह का डंडा होता है। ये डंडा आपको दिख रहा है ना, इसको क्रोबार कहते हैं। तो क्या होता है, आगे से इस तरह से मुड़ा होता है छोटा सा, और यहाँ पे टेपर होता है। तो उसको क्या करते हैं, मशीन के नीचे इस तरह से डाल के, ठीक है, मशीन के नीचे इस तरह से डाल के, मशीन सॉरी जो भी इक्विपमेंट है उसके नीचे इस तरह से डाल के उसको उठा सकते हैं थोड़ा बहुत। तो उसको इसके लिए क्रोबार या डंडा यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। इसके साथ ही कई बार क्या होता है, अगर मशीन के नीचे जगह नहीं है तो इस तरह से हम वेज डाल के उसमें जगह बनाते हैं, इससे क्रोबार हमारा जा पाए। ये जो पिछले चैप्टर था उसमें भी आया था कि हम वेज क्यों डालते हैं, कोई जो इक्विपमेंट होता है उसके नीचे, तो वेज हम इसलिए डालते हैं इससे हमारा क्रोबार इस जगह में जो उसमें बनी है इसमें जा पाए, ठीक है, और उसको हम उठा पाएँ। कई बार क्या होता है, जो हमारे इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं इसमें इस तरह की जगह भी हमको दी रहती है, ठीक है, जिससे हमारा जो हमारा जो सॉरी जो हमारा इसमें क्रोबार वगैरह है या अगर लिफ्टिंग इक्विपमेंट है यहाँ पे जा पाए, तो ये जगह हमको पहले से दिया रहता है, इसको बोलते हैं लिफ्टिंग पॉकेट। तो अभी आप देखेंगे इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी है, ठीक है। तो उसका आंसर हो गया 247 का सी। क्रोबार हम किस लिए यूज़ करते हैं, भार को उठाने और स्थानांतरित करने के लिए, to lift and move the loads. अगले क्वेश्चन में कहता है which grouting process is unaffected by oil और ग्रीस। कौन सी ऐसी ग्राउटिंग प्रोसेस है, ठीक है, वो उसमें हमारा क्या होता है, वो ऑयल और ग्रीस से इंडिपेंडेंट होता है, उसमें ऑयल और ग्रीस का कोई प्रभाव नहीं होता। तो होता है हमारा सल्फर ग्राउट, ठीक है। सल्फर ग्राउट जो होता है वो ऑयल और ग्रीस से दूर रहता है, उसमें कोई उसका फर्क नहीं पड़ता। अगले क्वेश्चन में कहता है how many types of test mandrels are available for geometrical test. ज्यामितीय परीक्षण के लिए कितने प्रकार के टेस्ट मैंडल उपलब्ध होते हैं, तो ये होते हैं दो, ठीक है। ज्योमेट्रिकल टेस्ट के लिए हमारे पास दो मैंडल्स उपलब्ध होते हैं, इसको याद रखिएगा आप। अगले क्वेश्चन में कहता है why geometrical test is carried out while testing machine tool. Machine tool का परीक्षण करते समय ज्यामितीय परीक्षण क्यों किया जाता है? तो देखिए, जब भी हम कोई मशीन इंस्टॉल वगैरह करते हैं ना, जब नई मशीन लेके आते हैं तो उसका हम ज्योमेट्रिकल टेस्ट करते हैं। तो आपको बताना है वो हम क्यों करते हैं। तो ऑप्शन ए है मशीन की परफॉर्मेंस जानने के लिए, ऑप्शन बी मशीन के स्तर की जांच करने के लिए, ऑप्शन सी ऑपरेशन की कौशलता जांचने के लिए, और ऑप्शन डी है मशीन की ग्रेड और एक्यूरेसी जानने के लिए, ठीक है। तो जो हम ज्योमेट्रिकल टेस्ट हैं मशीन्स में इसलिए करते हैं जिससे हम मशीन की ग्रेड और एक्यूरेसी का पता कर पाएँ, ठीक है। तो ये थे आज की वीडियो के हमारे 25 क्वेश्चन। इसके आगे के जो हमारे 10 क्वेश्चन बचे हैं उसको हम अपने अगले पार्ट की वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी तरह की और भी बहुत सारी बेहतरीन वीडियोस कॉन्सेप्ट्स के साथ हम आपके लिए लाते रहेंगे। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।